Hello everyone, welcome back to Somdatta special BioMelody. तो बच्चों, लास्ट टाइम हमने Pollen Grain का स्ट्रक्चर देखा, आज हम बात करेंगे development of male gametophyte. So let's start. Development of male gametophyte, development of male gametophyte, और इसे माइक्रोगैमेटोजेनेसिस भी बोलते हैं, गैमेटो, ठीक है। तो माइक्रोगैमेटोजेनेसिस मतलब यहाँ पे फॉर्मेशन, गैमेट का फॉर्मेशन भी होने वाला है, राइट, ठीक है। तो कैसे क्या होता है देखते हैं। जैसे कि हमने लास्ट टाइम देखा था, लास्ट टाइम हमने देखा कि जो माइक्रोस्पोर मदर सेल होती है उसमें एक मियोटिक डिवीजन होके टेट्राड फॉर्म होता है। अब ये जो टेट्राड होते हैं Pollen Grain, अ, जो है कॉम्प्लेक्स, वो टेट्राड जो होते हैं वो कन्वर्ट होते हैं माइक्रोस्पोर में। इसका मतलब है ये haploid Pollen Grain यहां से बनते हैं जब कैलोज लेयर डिसॉल्व हो जाता है। तो ये जो Pollen Grain होते हैं ये Pollen Grain इमैच्योर होते हैं तब इस प्रकार हमें दिखते हैं, राइट। तो इस Pollen Grain में मोस्टली सिर्फ प्रोटोप्लाज्म होता है, यानी कि साइटोप्लाज्म, और सेंट्रली प्लेस्ड ये न्यूक्लियस होता है, राइट। तो इसमें ये इस प्रकार ये जो इंटाइन हमें दिखता है, राइट। तो ये जो अंदर का दिखा है मैंने, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, राइट। और क्या होगा, ये ऊपर का आपको पता ही है क्या है ये, ये है जिसे हम बोलते हैं एक्साइन, राइट, एक्साइन। उसके बाद ये होता है इंटाइन, राइट, यहाँ पे देखते हैं इंटाइन, ओके। और ये जंपोर है इसमें, जंपोर, और ये है साइटोप्लाज्म। और साइटोप्लाज्म के बाद इसमें होता है ये जो है इसे बोलते हैं हम न्यूक्लियस। तो ये न्यूक्लियस कैसा है, सेंट्रली प्लेस न्यूक्लियस है, ठीक है। तो ये जो न्यूक्लियस है ये कैसा है, सेंट्रली प्लेस है। अब होता क्या है, जब यह इसमें ये, ये इमैच्योर है, ये कैसा है, इमैच्योर Male Gametophyte बोल सकते हैं हम इसे, इमैच्योर, इमैच्योर Male Gametophyte बोल सकते हैं, राइट। तो ये जो इमैच्योर Pollen Grain है इसमें डिवीजन होती है, और डिवीजन होने के बाद देखो ये भी, ये आपको दिख रहा है, तो ये, ये जैसे दिख रहा है आपको, इसमें क्या होगी बेटा, डिवीजन होगी। तो जैसे डिवीजन होगी तो यहाँ पे एक वैक्यूलेटेड साइटोप्लाज्म आपको दिखेगा, इनफ्लो ऑफ न्यूट्रिएंट्स। देखो यहाँ पे क्या होगा, inflow of, inflow of nutrients, inflow of nutrients. तो जैसे होगा तो यहाँ पे वैक्यूलेटेड साइटोप्लाज्म नजर आएगा, और उस वैक्यूल की वजह से, ये जो वैक्यूल है, इस वैक्यूल की वजह से जो सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस होता है वो इस फेरी फेरी में आ जाता है, ठीक है।
वैक्यूल फॉर्म होने की वजह से ये जो सेंटर का न्यूक्लियस होता है वो पेरीफेरी में जाता है। अब जब पेरीफेरी में जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा, अनइक्वल डिवीजन भी होगी। अनइक्वल डिवीजन, अनइक्वल डिवीजन का मतलब होता है साइटोप्लाज्मिक डिवीजन जो होगी वो अनइक्वल होगी, यानी कि कैरियोकाइनेसिस होगा पहले, कैरियोकाइनेसिस फॉलोड बाय साइटोकाइनेसिस। तो दो न्यूक्लियस पहले फॉर्म होंगे कैरियोकाइनेसिस में, एक छोटा और एक बड़ा। बड़ा जो होता है वो इरेगुलर शेप फॉर्म होगा। और उसके बाद क्या होगा बेटा, ये स्ट्रक्चर वैसे देखो यहाँ पे ये इंटाइन है तो ये निकालना पड़ेगा हमें हर वक्त। ये है एक साइन अगेन, ठीक है, ये है एक साइन, याद रखो। तो यहाँ पे दो न्यूक्लियस फॉर्म हुए। अब दो न्यूक्लियस के बाद इसमें साइटोप्लाज्म है तो साइटोप्लाज्मिक डिवीजन भी होगी। तो एक छोटी सेल फॉर्म होती है जिसे हम बोलते हैं जनरेटिव सेल। तो ये है जनरेटिव सेल, ये है जनरेटिव सेल। और ये जो बड़ी वाली सेल आपको दिख रही है जिसमें एक इरेगुलर न्यूक्लियस है, उस सेल को हम कहते हैं वेजिटेटिव सेल, वेजिटेटिव सेल या फिर क्या कहते हैं, ट्यूब सेल, ठीक है। ट्यूब न्यूक्लियस होता है इसमें, राइट। और ये जो न्यूक्लियस होता है वो थोड़ा सा लार्ज होता है, ठीक है। अब यहाँ पे वैक्यूलेटेड साइटोप्लाज्म भी है, इसका मतलब है जो वैक्यूल होता है इसमें क्या होता है, जो भी पर्टिकुलरली जो, जो साइटो वैक्यूलेटेड साइटोप्लाज्म है इसमें फूड होता है। कौन सा फूड होता है, इसमें स्टार्च होता है, प्रोटीन होता है और कुछ फैट्स होता है, ठीक है, अनसैचुरेटेड फैट्स। तो ये कुछ प्रकार होता है। तो जैसे ही अनइक्वल डिवीजन होती है, यहाँ पे कौन सी सेल फॉर्म हुई बेटा, जनरेटिव सेल्स। तो आपको ये बात याद रखनी है, जनरेटिव सेल, जनरेटिव सेल्स एक लाइफ फॉर्म करने वाली है। इसका मतलब है जनरेटिव सेल्स क्या फॉर्म करेंगे, मेल गैमेट, और मेल गैमेट जब फ्यूज होंगे तब फर्टिलाइजेशन होगा, तो वहां से एक लाइफ फॉर्म होने वाली है। तो इसके वजह से इसे नाम दिया गया है जनरेटिव सेल। अब ये जो वेजिटेटिव सेल है, वेजिटेटिव सेल कोई गैमेट वगैरह कुछ फॉर्म नहीं करती है, तो इसके वजह से नाम ही वेजिटेटिव सेल है। लार्ज होती है सिर्फ इतना ही, और कुछ फूड मटेरियल होता है। अब देखो जैसे ही आगे बढ़ते हैं हम तो इसमें और भी डिवीजन होगी। डिवीजन कैसे होगी देखो, ये जो जनरेटिव सेल होती है, जनरेटिव सेल का जो लेयर होता है, इस ये जनरेटिव सेल को एक कैलोज लेयर डेवलप होता है। ये कैलोज लेयर डिफरेंशिएट करता है इस, अ, Pollen Grain के वॉल को, वॉल एंड ये लेयर जो है जनरेटिव, जनरेटिव सेल का। तो आफ्टर that क्या होगा, ये जो कैलोज, जो कैलोज है, ये कैलोज बाद में डिसॉल्व हो जाएगा। अब जब डिसॉल्व हो जाएगा तो डिसॉल्व होने के बाद ये ऐसे स्पिंडल शेप दिखेगी, जनरेटिव सेल स्पिंडल शेप दिखेगी, राइट। ये जनरेटिव सेल ऐसी स्पिंडल शेप दिखेगी और फ्लोट होने लगेगी, वो साइटोप्लाज्म में वो फ्लोट होगी। तो वैसे ही इसमें आपको एक न्यूक्लियस तो नजर ही आ रहा है। तो ये जो फ्लोट होने लगेगी, स्ट्रक्चर भी वैसा ही है, ठीक है। स्ट्रक्चर भी कैसा है, उसमें इंटाइन है, ठीक है, इंटाइन है, और ये कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर, ये एक्साइन का स्ट्रक्चर स्पोरोपोलेनिन से बनता है, हमने पूरा देखा इसको, और ये जर्म पोर होते हैं, ये भी आपको पता है, राइट। तो यहाँ पे आपको क्या नजर आ रहा है, अभी ट्यूब सेल्स भी नजर आ रही है, जनरेटिव सेल्स जो फ्लोट हो रही है अभी, जनरेटिव सेल क्या हो रही है, फ्लोट हो रही है। तो जैसे ही वो फ्लोट होने लगेगी, ये, ये बना मैच्योर Male Gametophyte. तो ये है मैच्योर Male Gametophyte, ठीक है। अब ये कितने सेल है, two celled structure, two celled, two celled क्यों है, क्योंकि इसमें कितने सेल है, ये एक ट्यूब सेल है और एक जनरेटिव सेल है। तो टू सेल्ड स्ट्रक्चर 60% एंजियोस्पर्म में टू सेल स्ट्रक्चर ये क्या होता है, डिहाइसेंस होके दूसरे, अ, फ्लावर के जो, अ, पर्टिकुलर जो फ्लावर होगा उसमें जो, अ, स्टिग्मा होता है, स्टिग्मा के ऊपर लैंड होते हैं। इसका मतलब 60% स्टेज, अ, 60% एंजियोस्पर्म में टू सेल स्टेज जो Male Gametophyte होते हैं वो, अ, डिहाइसेंस होते हैं। कभी कभार थ्री सेल स्टेज में भी होते हैं। थ्री सेल का मतलब क्या होता है कि कभी कभार होता क्या है, जो यही होता है ना, तो इसमें ही क्या होता है, ये जो, अ, जैसे बोलते हैं ना क्या, जनरेटिव सेल, तो जनरेटिव सेल दो मेल गैमेट को बनाएगी, ये साइटोप्लाज्म रहेगा और ये बड़ा वाला ट्यूब न्यूक्लियस रहेगा। तो ये ट्यूब न्यूक्लियस है, उसके बाद ये दो मेल गैमेट है, तो मेल गैमेट ये दो हैप्लोइड हैप्लोइड मतलब दो है, इसमें एक माइटोटिक डिवीजन हुई फिर से, राइट। तो यहाँ पे ये दो मेल गैमेट और ये ट्यूब न्यूक्लियस, तो ये थ्री सेल्ड है। ये कितना सेल है, थ्री सेल स्ट्रक्चर। तो थ्री सेल स्ट्रक्चर में थ्री सेल स्ट्रक्चर भी बनता है माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर, कभी कभी माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर। इसका मतलब है इसकी जो डेवलपमेंट होती है वो एंडोस्पोरिक है, एंडोस्पोरिक है। ये भी, ये भी है ना, यहाँ पे जो डेवलपमेंट हो रही है एंडोस्पोरिक है स्पोर के अंदर। और दूसरी बात, ये माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर यानी पोलन सैक के अंदर डेवलपमेंट हो रही है, इसके वजह से देखो ये जो पोलन सैक के अंदर डेवलपमेंट हो रही है, इसका मतलब है ये टू सेल स्टेज में भी वहां होता है और थ्री सेल स्टेज में भी हो, वहां हो सकता है। तो थ्री सेल स्टेज में भी डिहाइसेंस होता है, टू सेल स्टेज में भी डिहाइसेंस होता है। तो इस तरह से डिहाइसेंस होके वो लैंड होता है कहां पे, स्टिग्मा पे, राइट बेटा। तो इस तरह से हमने देखा कि किस प्रकार इमैच्योर Male Gametophyte जो डिवाइड होके क्या होता है, Male Gametophyte बनता है, मैच्योर Male Gametophyte. अब हम बात करेंगे कि किस प्रकार जब वो एक, एक जब डिहाइसेंस होता है तो डिहाइसेंस होने के बाद क्या होता है, उसमें जब, अ, पोलन, पोलन जो, जो, अ, Male Gametophyte ये स्टिग्मा पे लैंड होगा तो स्टिग्मा से वहां पे पोलन ट्यूब फॉर्म होगी, राइट। तो उसके बारे में बात करें। तो जैसे कि हमने देखा मैच्योर Male Gametophyte डेवलप हुआ। अब मैच्योर Male Gametophyte हमें कैसे दिख रहा है, इस तरीके से साइटोप्लाज्म है, उसमें ट्यूब न्यूक्लियस है, एक जनरेटिव सेल है, राइट, और ये ट्यूब सेल है, राइट। तो ये इसका इंटाइन है, ठीक है, और ये ऊपर का लेयर है जिसे हम बोलते हैं एक्साइन, ठीक। तो होगा क्या, जनरेटिव सेल डिवाइड होके, ये टू सेल्ड स्ट्रक्चर है, कभी कभार थ्री सेल्ड भी होता है। तो जो स्टिग्मा होता है, स्टिग्मा के ऊपर ये क्या होता है, लैंड हो जाता है। तो जैसे ये स्टिग्मा के ऊपर लैंड होगा तो स्टिग्मा एक शुगरी सब्सटेंस सिक्रेट करेगा, राइट। तो यहाँ से जो अंदर का साइटोप्लाज्म होता है तो उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है और जो वॉल होती है पोलन, सॉरी Male Gametophyte की, तो ये इसके ऊपर प्रेशर आ जाता है। ये समझो ये इस प्रकार है पोलन के, और इसमें साइटोप्लाज्म है कुछ, ये इस तरह से ट्यूब न्यूक्लियस है। और यहाँ पे क्या होते हैं, दो Male Gametophyte बनते हैं बेटा, हाँ सॉरी दो मेल गैमेट बनते हैं। जनरेटिव सेल है तो जनरेटिव सेल क्या होती है, समझो यहाँ पे जनरेटिव सेल है तो होगा क्या, ये जो इंटाइन है, ये जो इंटाइन है, देखो स्टिग्मा एक शुगरी सब्सटेंस सिक्रेट करेगा, वहां से जहां पे जर्म पोर है तो जर्म पोर से वो सब्सटेंस अंदर जाएगा तो इसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा, तो वॉल्यूम जैसे ही बढ़ जाएगा तो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, और जो इंटाइन होता है वो इंटाइन एक जर्म पोर थ्रू क्या होगा, ऐसे बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो है germ pore, so intine comes out through germ pore, अच्छे से दिखाते हैं इसे, राइट। इंटाइन जो जर्म पोर होता है उससे क्या होता है, ऐसे आएगा और ये हुई, ये, ये डेवलपमेंट होगी पोलन ट्यूब की। तो यहाँ पे पोलन ट्यूब फॉर्म हुई बेटा, जिसे हम बोलते हैं पोलन ट्यूब में जनरेटिव सेल्स में meiotic division, sorry mitotic division होगी और मेल गैमेट बनेंगे, ठीक है। मेल गैमेट क्या बनेंगे, मेल गैमेट। अब इसको हम इस स्ट्रक्चर को बोल, बोलते हैं हम, ये जो स्ट्रक्चर है इसे बोलते हैं हम पोलन ट्यूब। क्या बोलते हैं, पोलन ट्यूब। और ये जो है ना, ये ट्यूब न्यूक्लियस देखो यहाँ पे दिखाते हैं, ठीक है। और ये वैक्यूलेटेड होती है, बहुत सारे वैक्यूल्स होते हैं इसमें भी, राइट। तो यहाँ पे दिखाते हैं हम, राइट, दिख रहा है आपको, हाँ। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये जो इंटाइन था, ये इंटाइन समझो यहाँ पे जंप हो है, तो होगा क्या, जैसे स्टिग्मा शुगरी सब्सटेंस सिक्रेट करेगा तो ये जो इंटाइन है ये ऐसे, ये जो क्योंकि जंप और जंप और में से क्या हुआ, वो सब्सटेंस अंदर गया तो वॉल्यूम बढ़ने से वजह, बढ़ने के वजह से प्रेशर आया। तो जब प्रेशर क्रिएट होगा तो ये intine comes out through germ pore, right. तो ये इस तरह से, और ये पोलन ट्यूब फॉर्म होती है जिसमें ट्यूब सेल का, ट्यूब सेल है ना, तो ट्यूब सेल से जनरेट जो ट्यूब सेल है ना, वहां से ये पोलन ट्यूब फॉर्म हुई है ट्यूब सेल से। तो इसके वजह से हम इसे, ये जो है ना ट्यूब न्यूक्लियस है, ट्यूब न्यूक्लियस, और जो जनरेटिव सेल होती है, जनरेटिव सेल्स में माइटोस, माइटोसिस होगा और दो मेल गैमेट बनेंगे। ये है मेल गैमेट ठीक है, तो ये जो है ये हैप्लॉइड है, कैसे है, हैप्लॉइड है, और इसे बोलते हैं हम Male Gametophyte. तो ये क्या है, Male Gametophyte. समझ में आ रहा है? तो इस तरह से होती है डेवलपमेंट। मुझे लगता है आपको ये इस वीडियो में जो मैंने बताया, जो डेवलपमेंट के बारे में बताया, आपको समझ में आई होगी। तो अगर समझ में आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।